Hello everyone, welcome to Commerce Adda247। My name is Aman Mehta और आज एक बहुत ही प्यारा सा चैप्टर आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ वन शॉट में, और क्लास 11th Accountancy के लिए है ये। और मतलब पूरे कोर्स में इतना प्यारा चैप्टर कोई होगा ही नहीं, ठीक है। मतलब बहुत ही आसान, बहुत ही ज़्यादा आसान, और इसीलिए इसकी ड्यूरेशन भी छोटी सी है क्योंकि ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं। जो था बेचारा वो आधा डिलीट हो गया है, तो मज़ा बहुत आएगा इसको करने में, तो एंड तक ज़रूर देखते रहिए और पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिए, शेयर सबके साथ कीजिए, पहले ही बोल दिया ताकि मैं जब पढ़ाता हूँ तो मेरे को ध्यान नहीं रहता। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं क्या भाई, आज जो चैप्टर है वो है accounts From Incomplete Records, जिसको हम सिंगल Entry System के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। चैप्टर के नाम से शुरुआत करते हैं, अच्छे से समझते हैं क्या है। तो यहाँ पे आपको नाम से ही चैप्टर के पता चल रहा है कि आप जो accounts बना रहे हैं वो incomplete रिकॉर्ड से बना रहे हैं, यानी आपके पास सारी इंफॉर्मेशन सही से नहीं पहुँच रही है, ठीक है। तो ये चीज़ है। और इस सिस्टम को इन्होंने बोल दिया सिंगल Entry System। जैसे हम इससे जो अभी तक हमने अकाउंटिंग पढ़ी है वो क्या है, डबल Entry System, तो यहाँ पे क्या है, सिंगल Entry System है, ठीक है। तो इसलिए भाई दो मिनट <clears throat> मौन तो नहीं रखेंगे, दो मिनट बात जरूर करेंगे हम डबल Entry System के लिए। तो डबल Entry System के अंदर क्या था, <clears throat> बहुत ही साइंटिफिक अप्रोच होती थी ये, यानी अगर एक डेबिट है तो कहीं ना कहीं उसका एक क्रेडिट जरूर होगा, तो अर्थमेटिकल एक्यूरेसी भी देख ली जाती थी कि सारी चीज़ें सही प्रॉपरली काम कर भी रही हैं या नहीं कर रही हैं। दो इंपैक्ट होते हैं, जैसे कि डबल एंट्री नाम से ही पता चल रहा है, ठीक, <clears throat> डबल एंट्री नाम पता चल रहा है, ओके। एक डेबिट होगा एक क्रेडिट होगा, डेफिनेटली होगा, ठीक है। बल्कि मैं ये कह सकता हूँ कि एक साथ डेबिट एक साथ क्रेडिट भी होते थे, क्योंकि दो इंपैक्ट, पार्ट वाइज पोर्शन में भी आ जाते थे कभी-कभी। तो इसीलिए ये सारी चीज़ें आपको बहुत ही साइंटिफिक लगती थी और एक दूसरे को कंप्लीट करती थी, क्योंकि हम मैचिंग कॉन्सेप्ट भी इसमें पढ़ते थे, तो मैच होती थी सारी चीज़ें, ठीक है। तो गलतियां निकाली जा सकती हैं, अगर कोई एरर है तो पकड़ा जा सकता है, डिटेक्ट किया जा सकता है। डबल Entry System इसलिए ज़्यादा बेटर है और सिंगल Entry System normally use नहीं की जाती। तो सर पढ़ाई क्यों जा रही है, पॉइंट ये बताओ। तो चलो सिंगल एंट्री के बारे में भी बात करें, सिंगल Entry System क्या है। तो सर जैसे वहां डबल Entry System में डेबिट क्रेडिट होता था, तो क्या सिर्फ यहाँ पे डेबिट होगा या फिर सिर्फ क्रेडिट होगा? तो देखो जो सिंगल Entry System है इसका मतलब कहीं से कहीं तक ये नहीं है कि जो हम ट्रांजैक्शन करेंगे, जो भी हम एक्टिविटी करेंगे उसके दो इंपैक्ट नहीं होंगे, इंपैक्ट उसके भी दो होंगे, लेकिन यहाँ पे नाम रखा गया सिंगल Entry System क्योंकि यहाँ पे सारे जो रिकॉर्ड्स हैं वो प्रॉपरली अरेंज्ड नहीं है और इसलिए यहाँ पे इनकम्प्लीटनेस होती है रिकॉर्ड्स के अंदर, इसलिए बस इसको हमने नाम दिया सिंगल Entry System, ठीक। अगर हम इसकी बात करें तो ये कौन, कौन यूटिलाइज, मतलब कौन इसको क्या कहते हैं यूज करता है। जब सब डबल Entry System की बात कर रहे हैं वही ज़्यादा सही होता है, तो इसको यूज करता ही कौन है? तो आप खुद सोचो, डबल Entry System जो भी अकाउंटिंग करता है तो वही इंसान कर सकता है जो, अ, बहुत अच्छे से वाकिफ है अकाउंटिंग के प्रिंसिपल से, अकाउंटिंग प्रैक्टिसेस से, किस तरह से accounts प्रिपेयर होते हैं, सारी चीज़ें। तो अल्टी मतलब कुल मिला के कम से कम थोड़ी बहुत Commerce पढ़ी होनी चाहिए उस इंसान को, तब जाके वो अकाउंटिंग कर पाएगा।
तो क्या जिसने Commerce नहीं पढ़ी, जिसने अकाउंटिंग नहीं पढ़ी, क्या वो अकाउंटिंग फिर accounts मेंटेन नहीं करता होगा? तो यही सवाल उठा, इसलिए यहाँ पर सिंगल Entry System आपका कंसेप्ट सामने आया। तो नॉर्मली भाई कोई और accounts बनाएगा, सिंपल सी बात है, कोई लाला जी है राशन की दुकान पे, ठीक है, कोई हलवाई है, कोई मोची है, बहुत बहुत छोटे एग्जाम्पल ले रहा हूँ मैं, लेकिन मैं एक बहुत देसी बात कर रहा हूँ जो राशन की दुकान है, वो भी भाई अच्छा खासा कमाते हैं, लेकिन वो इतना भी बड़ा बिजनेस नहीं है कि चार्टर्ड अकाउंटेंट या किसी अकाउंटेंट को हायर करके उससे अपने accounts प्रिपेयर करवाएँ, ठीक है। और कई बार तो उनको ज़रूरत भी महसूस नहीं होती कि क्यों ही करवाएँ हम। तो इसलिए डबल Entry System हर किसी के लिए नहीं है। तो क्या फिर वो accounts प्रिपेयर करते भी है कि नहीं करते हैं? वो accounts प्रिपेयर करते हैं, लेकिन सिंपल सा कि भाई कितना पैसा मेरे है ना गल्ले में रखा हुआ है, गल्ला बोलते हैं जो कैश काउंटर होता है, ठीक है, और कित, कितनों से पैसा लेना है, कितनों से पैसा देना है, बस सिंपल ये चीज़ें हैं। और सुबह क्या कहते हैं, जब हम आए थे तो हमारे कैश काउंटर में कितना पैसा पड़ा था, और जब हम रात को जा रहे हैं तो कितना पैसा अब है, तो उससे प्रॉफिट पता चल जाता है, ठीक है। तो ये सिस्टम है और बहुत ही ज़्यादा वेग है, कुछ क्लियरिटी है ही नहीं यहाँ पर। तो वो चीज़ें यहाँ पर single entry system incomplete records में पढ़ाई जाती हैं और ऐसे ही लोगों के लिए ये यूजफुल होता है। तो जैसा मैंने आपको बताया कि भाई ये कैश बुक बनाते हैं, बेसिकली कैश का आना जाना वो देखते हैं, और साथ ही साथ ये पर्सनल accounts बनाते हैं डेटर और क्रेडिटर के, यानी किससे पैसा लेना है किसको पैसा देना है, ये बहुत जरूरी होता है इनके लिए, है ना। वो लाल कलर की किताब होती है ना, जो भी हमारे राशन की दुकान होती है, जिसको बही बोलते हैं हिंदी में, वैसे बही बोलते ही हैं ऑब्वियसली। और ये लोग क्या कहते हैं, रियल एंड नॉमिनल accounts बनाते ही नहीं हैं, ये बनाते ही नहीं है, ठीक है। बिल्डिंग अकाउंट और पता नहीं जो इनकी मशीनरी अकाउंट, ये सब नहीं बनाते, उनको पड़ी भी नहीं है। आई बात समझ में? तो ये नॉर्मली ये दो तरह के ही अकाउंट बनाते हैं। तो यहाँ पर जो रिकॉर्ड्स हैं वो इनकम्प्लीट हो गई, नॉमिनल अकाउंट जैसे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट हो गया, या फिर हम बात करें डेप्रिसिएशन के बारे में सोचते होंगे, बिल्कुल नहीं सोचते होंगे, ठीक है। तो ये सारी चीजें बहुत ही मतलब एक रियलिस्टिक अप्रोच दिखाई देगी कि हाँ, जो अब ऐसा तो है नहीं ना कि किसी ने भाई मुकेश अंबानी जी को जाकर देखा है कि उनके बिजनेस में कैसे अकाउंटिंग हो रही है। हमने नॉर्मली दुकानें देखी हैं राशन की, जहाँ से दाल चावल आटा आता है, तो ये आपको बहुत ही रिलेटेबल भी लगेगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते और देखते हैं सिंगल Entry System होता क्या है। तो single entry system accounting records that are not maintained according to double entry system, यानी जो डबल Entry System के हिसाब से ना हो वो क्या है बेटा, उनको हम कहते हैं accounts From Incomplete Records या फिर single entry system of accounting बोलते हैं। बहुत सिंपल डेफिनेशन है, यानी जो डबल एंट्री को फॉलो ना कर पाए वो सिंगल एंट्री, ठीक, ओके। क्योंकि डबल एंट्री में तो हर एक चीज के बारे में बात करते हैं, छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी, इवन नॉन कैश चीजों के बारे में बात करते हैं कि हुआ तो होगा, पैसा तो लगा है ना, वो सारी चीजें। तो ये चीज समझ में आई। अब हम बात करते हैं इसकी कि भाई फीचर्स क्या क्या है, ठीक, और इसके क्वेश्चंस किस तरह के आएँगे, न्यूमेरिकल क्वेश्चन आएँगे, कैसे आएँगे वो मैं आपको बता दूँगा, ठीक है। आज इस क्लास में हम क्वेश्चन भी एक करके देखेंगे जिस तरह का क्वेश्चन आने वाला है, ठीक है। तो एंड तक जरूर देखना है।
सूटेबिलिटी के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले क्या आता है भाई, सूटेबिलिटी। तो जैसा भी हम बात करें सिंगल एंट्री सिस्टम के बारे में, सूटेबिलिटी के बारे में लिखा है साफ साफ, suitable for small size business where the number of transaction is less. अब अगर मुकेश अंबानी जी सोचे कि यार मैं सिंगल एंट्री सिस्टम फॉलो करूंगा, नहीं कर सकते भाई वो। उनके जो ट्रांजैक्शन के नंबर है, नंबर ऑफ ट्रांजैक्शन है, वो बहुत ज्यादा मैसिव है, यहाँ पे बहुत कम है, कंपैरेटिवली बहुत कम है, ठीक है। नो यूनिफॉर्मिटी, ठीक, इसका फीचर क्या है कि भाई यूनिफॉर्म नहीं है। हम जब डबल एंट्री सिस्टम करते हैं तो भाई नॉर्मल होता है, सारी चीजें एक जैसे होती हैं, सबको डेबिट क्रेडिट कौन आया कौन गया, सारे रूल बराबर सब पे लग रहे होते हैं, यूनिफॉर्मिटी होती है। This system may differ from, uh, firm to firm. अब जैसे मैं सिंगल एंट्री लगा रहा हूं, कोई और भाई राशन की दुकान वाला कुछ और अलग, अलग लगा रहा होगा, क्योंकि उसके कितने इनकम्प्लीट और मेरे कितने incomplete records है दोनों डिफरेंट हो सकते हैं ना, क्योंकि हम ध्यान तो किसी पे देते ही नहीं है, कोई भी वाउचर कुछ भी ऐसी चीज़ है, हमें जितना समझ में आ रहा है हम उतना कर रहे हैं। तो शायद जैसे हम सिंगल एंट्री सिस्टम को फॉलो कर रहे हैं, कोई और सिंगल एंट्री को, सिंगल एंट्री सिस्टम को अलग तरीके से ही फॉलो कर रहा होगा, क्योंकि उसको जैसे समझ में आ रहा है वो वैसे कर रहा है, ठीक है। तो इसलिए यूनिफॉर्मिटी नहीं होती सिस्टम के अंदर, डबल एंट्री सिस्टम के अंदर वही डेबिट वही क्रेडिट, सबका सेम रूल, सब एक जैसा ही काम करते हैं, जैसा मैं आपको बता रहा था। फिर आता है क्या, फिर आता है मेंटेनेंस ऑफ पर्सनल अकाउंट। जैसा मैंने आपको बताया डेटर और क्रेडिटर के accounts बनते हैं, ओके। कैश बुक को मेंटेन किया जाता है, और कैश बुक में एक और प्रॉब्लम आ जाती है कि भाई अपने घर के खर्चे भी इसी में मिक्स हो जाते हैं, क्योंकि ये तो हिसाब किताब रखते नहीं है ना, ठीक है। तो घर के खर्चे कभी, अ, लाला जी की वाइफ आई, हाँ जी पैसे चाहिए थे, अरे निकाल ले उसमें से पाँच सौ रुपये, तो वहीं पे मिक्स हो जाते हैं। तो प्राइवेट जो ट्रांजैक्शन होती है और बिजनेस ट्रांजैक्शन होती है वो कई बार मिक्स हो जाती है। फिर बात करते हैं डिपेंडेंस ऑफ ओरिजिनल वाउचर। अब आपने कभी देखा होगा ये जो लोग होते हैं ना, ये वाउचर्स बहुत संभाल, पर्चियां होती हैं इनके पास बहुत सारी, तो उसी पे डिपेंडेंट होते हैं। कई बार मान लो आप अकाउंटिंग तो पूरा रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ करते ही नहीं है, कैश बुक में कुछ लिखा नहीं लिखा, डेटर के खाते में ज़्यादा लिख दिया कम लिख दिया, क्रेडिटर के खाते में क्या लिखा है क्या नहीं लिखा, वो सारी चीज़ें। तो ये पर्चियां ढूंढते हैं, अरे भाई मेरे पास सबूत है, आके कोई बोलता है अरे भैया मैं तो पाँच किलो आटा लेके गया, तुमने यहाँ पे दस किलो लिख रखा है, तो पर्चियां ढूंढते हैं वो लोग, ठीक है। आ रही है बात समझ में? तो डिपेंडेंसी बहुत ज़्यादा होती है ओरिजिनल वाउचर्स पे इनकी। क्यों? क्योंकि उसी से स्क्रूटनाइज करते हैं, स्क्रूटनाइज मतलब जांच करते हैं, ताकि जो जहां से उनको इन्फॉर्मेशन कलेक्ट हो पाती है। फिर आते है difficulty in preparation of final accounts, और ऑब्वियसली जब इन, आपके रिकॉर्ड्स ही इनकम्प्लीट है तो फाइनल अकाउंट क्या ही बनाओगे। तो ये भाई इजीली तो बना नहीं पाते, बनते हैं लेकिन बहुत मुश्किल से बनते हैं, एस्टिमेट बेसिस पे बनते हैं, बहुत ही मैं कहूँगा ज़्यादा एक्यूरेट नहीं होते, ठीक है। और वही फाइनल अकाउंट बना के देखेंगे आज हम।
ठीक है, आई होप यहाँ तक समझ में आ रहा है, बहुत बहुत ही आसान है। Advantages of single entry system, फायदा क्या है, सिंपल है, जिसको कुछ समझ में नहीं आता वो सिंगल एंट्री करता है, यानी आसान है तभी तो कर रहा है, है ना। बस कैश कितना आया कितना गया वो ध्यान रखो, किससे कितना लेना किसको कितना देना वो ध्यान रखो। फिर लेस एक्सपेंसिव, यहाँ पे एक्सपेंसिव नहीं होता ये, आपको किसी को हायर नहीं करना accounts बनाने के लिए, आपको कोई सॉफ्टवेयर नहीं लगाना, simple. Suitable for small businesses, obviously ये छोटे बिजनेस के लिए ज़्यादा बेटर रहेगा क्योंकि यहाँ पे ट्रांजैक्शन भी कम होती हैं, बड़ा अमाउंट भी नहीं है इतना कोई। No need of expert knowledge, जैसा कि यहाँ पे मैंने पहले एक्सपेंसिव के केस में बता दिया, एक्सपर्ट नॉलेज की यहाँ पे जरूरत है ही नहीं। And easy to ascertain profit और लॉस, और बहुत आसान है, जैसा मैंने आपको क्लास की शुरुआत में ही बता दिया कि भाई सुबह कितना पैसा लेकर आए, शाम को कितना पैसा लेकर के जा रहे हो, यही प्रॉफिट और लॉस ऐसे निकालते हैं। ठीक है, क्यूट है भाई, क्यूट मेथड है बिल्कुल। फिर डिसएडवांटेजेस के बारे में बात करते हैं। डिसएडवांटेज कुछ ज़्यादा ही है, एडवांटेज से ज़्यादा डिसएडवांटेज है। पहला, अर्थमेटिकल एक्यूरेसी नहीं हो सकती। जैसा मैं डबल एंट्री बुक कीपिंग सिस्टम में बता रहा था कि वहाँ पर ट्रायल बैलेंस होता है, डेबिट क्रेडिट, अगर डेबिट है तो क्रेडिट भी होगा, तो मैचिंग कंसेप्ट लगा के हम कहीं ना कहीं अर्थमेटिकल एक्यूरेसी निकाल ही लेते हैं। लेकिन यहाँ पे नहीं निकल सकती क्योंकि सारे accounts को मेंटेन किया ही नहीं जा रहा। No control on asset, asset के बारे में रियल अकाउंट बना रहे हैं, नहीं बना रहे हैं, तो असेट पे कंट्रोल ही नहीं है। कितना डेप्रिसिएशन लग रहा है, क्या लग रहा है, कुछ नहीं है। दीवार की पपड़ी पपड़ी झड़ी फिर से सफ़ेदी करवा दी, वो अकाउंटिंग नहीं सोचते, वो सफ़ेदी करवा देते हैं। फिर करेक्ट प्रॉफिट और loss can not be determined, obviously भाई डेप्रिसिएशन, असेट, इन सब के बारे में कोई सोच ही नहीं रहा, तो करेक्ट तो प्रॉफिट और लॉस नहीं आ पा रहा। हम, मैं मतलब पर्सनली अगर मैं बोलूँ तो ये बहुत ही मोटे मोटे तरीके से चीज़ें देख रहे हैं कि मोटा मोटा इतना पैसा लगाया, मोटा मोटा इतना पैसा आया, मतलब ग्रॉस प्रॉफिट ग्रॉस लॉस निकाल दो ना, ये ग्रॉस का भी पता नहीं इन टू हंड्रेड है, ये इतना मोटा मोटा हिसाब किताब करते हैं कई बार। ठीक है, फिर बात करते हैं financial position of the business can not be assessed. अब भाई जब अकाउंटिंग हो नहीं, रियल अकाउंट नहीं बन रहे हैं, तो भाई असेट मतलब असेट का ही अकाउंट नहीं बन रहा, तो फाइनेंशियल पोजीशन हमारी बैलेंस शीट दिखाती थी एक टाइम पर, तो यहाँ पे क्या दिखा रही है, कुछ भी नहीं दिखा पाएंगे। नो इंटरनल चेक, अगर हम बात करेंगे भाई कोई घपला हो रहा है, कुछ पैसा इधर उधर हो रहा है, पता ही नहीं चलेगा, पता ही नहीं चलेगा। लेकिन अगर हम वही डबल एंट्री सिस्टम के बारे में बात करें, वहाँ पर तो भाई डेबिट क्रेडिट हिल गए ना, तो फिर पता चल जाता है। तो जो जितना साइंटिफिक मेथड होता है उतना ज़्यादा उसमें इंटरनल चेक हो सकता है, लेकिन यहाँ पर इंटरनल चेक नहीं हो सकता क्योंकि ये साइंटिफिक मेथड भी नहीं है, साथ ही साथ यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं जो रिकॉर्ड की ही नहीं जा रही। Difficulty to ascertain the value of business, भाई बिजनेस की वैल्यू ही नहीं निकाल पाओगे, कितनी संपत्ति क्या, कितना लाइबिलिटी क्या, सिर्फ क्रेडिटर का पता है और असेट तो बिल्कुल ही गायब है, गुल है। इन इनकम्प्लीट एंड अनसाइंटिफिक, बार बार मैं इतनी देर से यही बोल रहा हूँ, ये अनसाइंटिफिक है, कंप्लीट है ही नहीं।
साइंटिफिक का मतलब कि भाई इसका एक मतलब प्रोसेस है, सर पैर है, इसका कोई सर पैर ही नहीं है सिस्टम का, क्योंकि हर इंसान अपने हिसाब से चला रहा है। पर्चियों के ऊपर तो बिजनेस की अकाउंटिंग हो रही है। कंपैरेटिव स्टडी इज डिफिकल्ट, और इसी वजह से कंपैरेटिव स्टडी भी नहीं कर पाएंगे, कर पाएंगे हम इस, किसी भी बिजनेस की, क्योंकि जो सिंगल एंट्री सिस्टम मैं लगा रहा हूँ कोई और नहीं लगा रहा, वो लगा रहा सिंगल एंट्री सिस्टम अपने हिसाब से। तो सिंगल एंट्री और सिंगल एंट्री को भी कंपेयर नहीं कर सकते। डबल एंट्री सिस्टम के अंदर हम एक दूसरे को कंपेयर कर सकते हैं, क्योंकि डबल एंट्री सिस्टम दोनों ही एक जैसा जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल के हिसाब से वो लगाते हैं। ठीक है, तो आई होप ये बातें समझ में आ रही हैं। बहुत अच्छा चैप्टर है, बहुत प्यारा चैप्टर है। और डिसएडवांटेजेस के बाद हम बात करते हैं ascertaining profit under the single entry system. तो किस तरह से हम असरटेन करते हैं, मापते हैं। तो यहाँ पे दो तरीके हैं जिससे हम माप सकते हैं प्रॉफिट को। ठीक, पहला है स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स मेथड, दूसरा है कन्वर्जन मेथड। कन्वर्जन मेथड क्या होता है? कन्वर्जन मेथड होता है कि सिंगल एंट्री सिस्टम को हम कन्वर्ट करते हैं डबल एंट्री सिस्टम के अंदर, और फिर जैसे हम कन्वर्ट करते हैं तो हम क्या करते हैं, इसमें अलग अलग accounts बनाते हैं जिससे बैलेंसिंग फिगर निकलते हैं, तो पता चल पाता है कि अच्छा ये इन्फॉर्मेशन हमें गिवन थी, तो इससे हम पता लगा लेंगे कि दूसरी इन्फॉर्मेशन क्या हो सकती है। तो ये आपके कोर्स में ही नहीं है, ये आपके कोर्स से डिलीटेड है। जैसा मैंने बोला कि भाई आधा चैप्टर तो गायब ही है, तो दो मेथड थे, दो में से एक गायब कर दिया, ये बचा है। ये स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स मेथड हमें करना है और बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है ये। और क्या ये मुश्किल है? क्वेश्चन हमारा क्या आता है, क्या ये मुश्किल है? तो बिल्कुल भी नहीं। आपने अकाउंटिंग इक्वेशन पढ़ी है, अगर आपने मेरे से अकाउंटिंग इक्वेशन पढ़ी है, कहीं से भी पढ़ी है, इट डजेंट मैटर, अगर आपने अच्छे से पढ़ी है तो आपको ये चैप्टर उसी की याद दिला देगा, कहेगा अरे ये तो अकाउंटिंग इक्वेशन से भी आसान है। इसको स्टेटमेंट ऑफ अफेयर मेथड तो बोलते हैं, नेट वर्थ मेथड भी बोलते हैं। ठीक है, क्या ऐसा है सर जो अकाउंटिंग इक्वेशन की याद आएगी इसमें? आपको याद है रिवर्स कैलकुलेशन? आपको याद है कि आपको क्लोजिंग कैपिटल दी होती थी और आपसे पूछते थे प्रॉफिट क्या होगा, ओपनिंग कैपिटल भी दे दो, ये सारी चीजें दे दो, है ना। ओपनिंग कैपिटल मान लो नहीं भी दिए तो आपसे पूछते थे कि भाई प्रॉफिट क्या होगा, तो हम यहां से वापस जाते थे, ओपनिंग कैपिटल निकालना, असेट निकालना। अकाउंटिंग इक्वेशन में दो तरह के क्वेश्चन होते हैं, एक अकाउंटिंग इक्वेशन पूरा टेबल बना के करते हैं और एक वही वो रिवर्स कैलकुलेशन वाला करते हैं, जिसमें हमें क्लोजिंग कैपिटल से वापस जाना होता है। तो हम क्या करते हैं बेटा, हम ड्राइंग माइनस हुई थी तो ऐड कर देते हैं, प्रॉफिट ऐड हुआ था तो माइनस कर देते हैं, ये सारी काम करते हैं ना। अभी क्वेश्चन करेंगे तो आपको याद आ जाएगी। ठीक है, क्या है, रिवर्स, रिवर्स कैलकुलेशन है।
मुझे पूरी उम्मीद है आपको याद होगा, नहीं याद तो भाई अभी क्वेश्चन कराऊंगा आपको समझ में आ जाएगा। लो क्वेश्चन आपके सामने। क्वेश्चन क्या है? Ramu keeps his books under single entry system, his assets and liabilities were as under. तो जो भी भाई इंफॉर्मेशन मिल पाई तो 2017-2018 का डाटा आपको गिवन है। बहुत आसान क्वेश्चन है, ठीक है। कैश है, सन्ड्री डेटर है, स्टॉक है, प्लांट एंड मशीनरी है, सन्ड्री क्रेडिटर है, बिल्स पेबल है, ठीक है। अब इन्होंने बोला during the during 2017-18 he introduced rupees 10,000। उसने क्या इंट्रोड्यूस करा? 10,000 रुपीज इंट्रोड्यूस करे as additional capital. He withdrew 3,000 per month, ये पर मंथ 3,000 रुपये निकालता भी था for his household expenses, अपने घर के खर्चों के लिए। Ascertain his profit for the year ended 31 March 2018। तो आपको क्या करना है भाई, प्रॉफिट एंड लॉस निकालना है। अब यहाँ पे कमाल की बात देखो कि 2017 की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको बिल्स पेबल नहीं दिया हुआ, ठीक है। कैपिटल के बारे में कोई कुछ बात ही नहीं कर रहा है, कैपिटल के बारे में भी कोई कुछ बात नहीं कर रहा है, ठीक है। कैपिटल ही नहीं दी तो भाई हमें कैसे करेंगे, हम क्या करेंगे? तो भाई हम एक काम करते हैं, हम निकालते हैं statement of affairs as at 31 March. तो बेटा ये क्या है, ये बैलेंस शीट है। क्या है ये? ये बैलेंस शीट की तरह ही है। मतलब डबल एंट्री सिस्टम में क्या बनता है बेटा, बैलेंस शीट बनती है, यहाँ पे स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स बनता है। सारा काम स्टेटमेंट के बेसिस पे होता है, ठीक है। 2017 की बात चल रही है ना, तो आपको क्या गिवन है, कैश गिवन है, सन्ड्री डेटर गिवन है, स्टॉक गिवन है, प्लांट एंड मशीनरी। तो कैश, स्टॉक, सन्ड्री डेटर्स और प्लांट एंड मशीनरी। सर पूरी बात तो बताई नहीं, तो बेटा तभी तो incomplete records हैं, तो सर बैलेंस शीट बना के क्या ही मैच कर पाओगे। तो बेटा जो बैलेंस निकलेगा वो हम मान लेंगे कैपिटल है, ऐसे ही काम होता है यहाँ पर, ठीक है। तो क्या है, एक हज़ार उनतालीस हज़ार चौंतीस हज़ार साठ हज़ार, एक उनतालीस चौंतीस साठ, एक उनतालीस चौंतीस हज़ार और साठ हज़ार, ये तो हमने असेट लिख ली। फिर हमें क्या दिया भाई, सन्ड्री क्रेडिटर बिल पेबल, वो तो है ही नहीं, सन्ड्री क्रेडिटर है बेटा पंद्रह हज़ार रुपये के, सन्ड्री क्रेडिटर्स कितना बेटा, पंद्रह हजार रुपये। अब यहाँ पे टोटल कर लो, क्योंकि जो भी यहाँ पे आएगा वो कैपिटल होगी बेटा, कैपिटल क्या है, बैलेंसिंग फिगर लिखना जरूरी है, ये बैलेंसिंग फिगर वर्ड लिखना जरूरी है कि हमने ढूंढ के निकाला है इसको, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो गया चालीस हजार, चालीस और साठ कितना होता है, एक लाख, एक लाख और चौंतीस, एक लाख चौंतीस हजार। क्या हो गया बेटा, एक लाख चौंतीस हजार रुपये हो गया। अब यहाँ पे भी एक लाख चौंतीस हजार लिखेंगे। अब इसमें से हम क्या करेंगे, पंद्रह हजार माइनस कर देंगे, तो क्या आएगा बेटा, एक लाख उन्नीस हजार आ जाएगा। क्या आ जाएगा बेटा, एक लाख उन्नीस हजार आ जाएगा, ठीक, आसान है।
अब आप क्या करोगे, अब आप निकालो, अब दूसरी बैलेंस शीट बनाओगे, मतलब स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स बनाओगे। सर क्यों बना रहे हैं हम बेटा, कैपिटल निकालेंगे, क्लोजिंग और ओपनिंग कैपिटल पता चलेगी तभी तो हम कर पाएंगे, क्योंकि यहाँ पे हमें ड्राइंग्स के बारे में बताया है, हमें यहाँ पे एडिशनल कैपिटल के बारे में बताया है, तो जो डिफरेंस निकलेगा वो क्या निकलेगा, वो निकलेगा प्रॉफिट या लॉस। ठीक है, तो बस यही काम करते हैं, cash sundry, cash stock sundry debtor और प्लांट मशीनरी लिखते हैं। ठीक है, चलो लिखो कैश स्टॉक सन्ड्री डेटर्स। बहुत आसान क्वेश्चंस होते हैं, बहुत आसान। देखो क्वेश्चन सब कुछ तो क्वेश्चन नहीं बताया मुझे, मैंने कुछ नहीं करा भाई। Plant and machinery, plant and machinery, यहाँ पे क्या था बेटा, सन्ड्री क्रेडिटर और बिल्स पेबल, और यहाँ पे कैपिटल आ जाएगा। कैसे, बैलेंसिंग फिगर। ठीक है, हम्म, तो क्या है भाई, नौ सौ पैंतालीस हजार, बत्तीस हजार, अस्सी हजार, नौ सौ पैंतालीस हजार, बत्तीस हजार और मैं भूल गया अस्सी हजार। ठीक है, सन्ड्री क्रेडिटर और बिल पेबल कितना है, सन्ड्री क्रेडिटर और बिल पेबल है बेटा उन, सॉरी चौदह हजार नौ सौ और पांच हजार, चौदह हजार नौ सौ और पांच हजार। ठीक है, टोटल करते हैं इसका, तो चालीस और तीस सत्तर, सत्तर और अस्सी एक लाख पचास हजार, एक लाख पचास हजार और सात हजार और आ जाएगा एक लाख सत्तावन हजार नौ सौ रुपये, एक लाख सत्तावन हजार नौ सौ रुपये। यहाँ पे भी एक लाख सत्तावन हजार नौ सौ रुपये, एक लाख सत्तावन हजार नौ सौ में हम माइनस करेंगे आ, कितना बेटा, उन्नीस हजार नौ सौ रुपये। क्या माइनस करेंगे, उन्नीस हजार नौ सौ रुपये। नौ सौ हटा दो सीधे, सत्तावन में से सीधे उन्नीस हजार माइनस करने हैं बस, और क्या आएगा बेटा, एक लाख अड़तीस हजार आ जाएगा। क्या आ जाएगा, एक लाख अड़तीस हजार रुपये आ जाएगा। ये कर लिया हमने। अब हमसे ये सब तो पूछा ही नहीं, हमसे पूछा प्रॉफिट बता दो ना, तो भाई क्लोजिंग कैपिटल से ओपनिंग कैपिटल की तरफ चलेंगे और भाई सब कुछ कर लेंगे। और अब हम एक स्टेटमेंट बनाएंगे जिसका नाम होगा स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट या loss for the year ended thirty first March two thousand eighteen. तो लिखो यहाँ पे क्लोजिंग कैपिटल, कितनी भाई क्लोजिंग कैपिटल? एक लाख अड़तीस हजार है, ठीक। इन्होंने बोला कि भाई दस हजार रुपये एडिशनल कैपिटल लगाए थे, लेस कर दो। आ रही है ना फीलिंग अकाउंटिंग क्वेश्चन की? दस हजार माइनस किए, क्या है बेटा एक लाख अट्ठाईस हजार आया। फिर हमने क्या करा, ड्राइंग माइनस हुई थी, ऐड कर दो। ड्राइंग्स कितनी बेटा, तीन हजार रुपये हर महीने करते थे, तो बारह महीने तक छत्तीस हजार रुपये करे होंगे, तो छत्तीस हजार रुपये ऐड कर दिए। क्या आ रहा है बेटा, क्या आ रहा है यहाँ पे, जीरो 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 फोर आया यहाँ पे, और यहाँ पे आया सिक्स और वन, ठीक। अब क्या बचा, कुछ भी नहीं बचा सर। यहाँ पे क्या है, ये है एडजस्टेड कैपिटल। क्या है इसको हम बोल सकते हैं एडजस्टेड कैपिटल, जो एक लाख चौसठ हजार आपको दिख रही है। इसमें से मैं ओपनिंग कैपिटल माइनस कर दूं तो अब जो डिफरेंस आ रहा है वो क्या है बेटा, वो कैप, वो है हमारा प्रॉफिट। तो ओपनिंग कैपिटल, ठीक है, तो क्या आएगा यहाँ पे, प्रॉफिट आ जाएगा। ओपनिंग कैपिटल क्या है, एक लाख उन्नीस हजार। क्या है बेटा, एक लाख उन्नीस हजार। तो एक लाख उन्नीस हजार मैंने माइनस किया तो जीरो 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 और यहाँ पे आया फाइव, यहाँ पे आया फोर, यहाँ पे कुछ भी नहीं आया। तो बेटा हमें प्रॉफिट कितना हुआ बेटा, पैंतालीस हजार रुपए का प्रॉफिट हुआ है इस साल। तो इसी तरह का क्वेश्चन आया, कन्वर्जन वाला मेथड है नहीं, इंजॉय करो बेटा, ऐसे ही क्वेश्चन की प्रैक्टिस करो, आसान है, हंस बिल्कुल हंसते हंसते ये चैप्टर आपको मार्क्स दे करके जाएगा और ये जरूर आएगा, आई गारंटी ये एग्जाम में जरूर दिखने वाला है। तो भाई अगर इस चैप्टर को छोड़ के चले गए और सोचोगे मैंने तो किया ही नहीं, मुझसे तो होगा ही नहीं, तो भाई एक बार शक्ल तो देख लो इसकी कितनी क्या प्यारी सी है, है ना। तो बस ये था इस चैप्टर के अंदर, और मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये चैप्टर बहुत प्यारा लगा होगा, बहुत आसानी से क्वेश्चन भी करा दिया भाई मैंने, ठीक है। तो आप इस क्वेश्चन, इस वीडियो को अगर भाई आपको अच्छी लगी ये वीडियो तो लाइक ज़रूर करें, सबके साथ शेयर ज़रूर करना है और कमेंट करके इस क्लास का फीडबैक ज़रूर देना सबके साथ शेयर करने के बाद। और साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि यहाँ पे बहुत कुछ है बेटा आपको जो पढ़ाया जा रहा है। एंड मैं आपको ये चीज़ बता दूं, आपका पूरा सिलेबस हो चुका है क्लास इलेवंथ का, तो पढ़ते रहिए। आपको क्या करना, Commerce Adda247 चैनल जिस पे आप अभी ये वीडियो देख रहे हैं, इसी के होम पेज पर, ठीक है बेटा, इसी के होम पेज को आप स्क्रॉल करेंगे ऐसे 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 ऐसे, ठीक है, यहाँ आपको दिख जाएगा class eleventh one shot all subject, accountancy, B S T, economics, English और Mathematics. तो भाई Accountancy की मैं बात कर रहा था, अरे भाई क्यों क्यों मजाक कर रहे हो मेरे साथ, हम्म तो Accountancy की प्लेलिस्ट ओपन करके देखते हैं भाई क्या है यहाँ पे। Accountancy की प्लेलिस्ट में तो सारा का सारा सिलेबस है, बस आपका पढ़ना बाकी है इसको, ठीक है। तो भाई शुरू से लेकर पूरी बुक, पूरी की पूरी बुक, पूरा का पूरा सिलेबस आपका कवर हो चुका है। पूरा एंजॉय कीजिए। डिफिकल्ट से डिफिकल्ट जो बेटा आपको लगता है ना, वो आपको यहाँ पे आराम से करने को मिल जाएगा। जैसे बैंक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट आपको बहुत मुश्किल लगता होगा, डेप्रिसिएशन मुश्किल लगता होगा, भाई यूं ऐसे करोगे, बस आपको ये वीडियोस देखनी है, पूरी प्लेलिस्ट कवर कर लो, बहुत काम आएगी, ठीक है। तो बस अब मिलते हैं आपसे अगली क्लास में, और जो भी आपकी ज़रूरत है कि भाई हमें ये चाहिए, ऐसे प्रैक्टिस करवा दो प्लीज़, ये करवा दो, वो आप अपनी प्रॉब्लम शेयर कर सकते हैं कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर। तो bye bye, take care and keep growing.